A rectangle of greatest area is inscribed in a trapezium ABCD, one of whose non-parallel sides AB is perpendicular to the base so that one of the rectangle's side lies on the larger base of trapezium. The base of trapezium are 6 cm and 10 cm and AB is 8 cm long. Then the maximum area of rectangle आपसे पूछा है। देखो a rectangle of greatest area is inscribed in a, देखो यहाँ पर क्या है कि मैं एक trapezium ड्रॉ कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। ये trapezium बना दिया, ठीक है, थोड़ा सा सही कर देते हैं इसको। एक trapezium बनाया मैंने आपके सामने, ठीक है। कह रहा है one of whose non parallel sides A B, एक उसकी non parallel side A B, यानी कि ये वाली नॉन पैरेलल कर देता हूँ मैं, ए बी और ये सी हो गया, ये डी हो गया। ये क्या है, perpendicular है टू द base. Rectangle जो बनने वाला है ना इसके अंदर, उसके अंदर ये perpendicular है। तो मैंने देखो इस तरह का rectangle बना दिया आपका, इस तरह का एक rectangle बना दिया मैंने आपका, ठीक है। अब इसकी ये जो साइड है ना, इसको आप वाई नाम दे दो और इसको एक्स नाम दे दो, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है आगे, the base of trapezium are six, तो ये वाला सिक्स हो जाएगा और ये टेन हो जाएगा, ठीक है। And A B is eight centimetre long, A B की जो लेंथ है वो एट सेंटीमीटर है। Then the maximum area of rectangle, ये जो rectangle बना है ना आपका, इसका maximum area B E F G, ये नाम रख देता हूँ बी ई एफ जी। अब देखो सबसे पहले तो आप एक बात देखो, ये जो थीटा है हमारा, यहाँ से यहाँ से एक perpendicular ड्रॉ कर देता हूं मैं, ठीक है। तो देखो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे ना, C F G and C D H, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। ये दोनों ट्रायंगल अगर सिमिलर हो गए तो मेरे को क्या मिलेगा, ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है सिक्स है, तो ये वाली लेंथ कितनी होगी आपकी, फोर। यहाँ से यहाँ तक सिक्स है, ऊपर सिक्स है तो ये भी सिक्स है, perpendicular गिराया ना हमने, ये भी perpendicular, ये सिक्स है तो लेंथ फोर हो गई, ठीक है। अब उसके बाद में ये लेंथ एक्स है मेरे पास, तो ये जो लेंथ होगी वो कितनी होगी बताओ, ये जो लेंथ होगी वो कितनी होगी? ये जो लेंथ होगी वो कितनी होगी? यहाँ से यहाँ तक एक्स है और ये पूरा एट है। तो एट माइनस एक्स होगी कि नहीं होगी? ये लेंथ एट माइनस एक्स होगी। ठीक है? तो अब मैं क्या करता हूँ, अगर दोनों ट्राइंगल के अंदर देखूँगा मैं तो थीटा के सामने इधर एक्स और इधर नीचे फोर तो x upon four similar triangle के प्रॉपर्टी से यहाँ पे होगा मेरे पास एट एक्स अपॉन फोर और इधर पूरे वाले ट्रायंगल में एट अपॉन में एक सेकेंड इधर थीटा के सामने एक्स है, नीचे फोर है तो इधर थीटा के सामने कितना है? एट और ये कितना है? एच जी एच जी कितना हो जाएगा? फोर टोटल वाई था, एक सेकंड रुको। ये जो बन रहा है ना मेरा, एट माइनस एक्स बन रहा है, ऊपर ले लेते हैं, बट ये वाली लाइन तो फिर भी मेरे को पता होनी चाहिए। तो एच जी कितना हो जाएगा? यहाँ से यहाँ तक छः, यहाँ से यहाँ तक चार, टोटल वाई, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक टोटल वाई है तो वाई में से सिक्स गया, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास? ये जो लेंथ है ये हो जाएगा मेरे पास वाई माइनस सिक्स हो जाएगा ना ये। देखो टोटल वाई है, यहाँ से यहाँ तक सिक्स है तो वाई माइनस सिक्स हो जाएगा, तो मेरे को मिलेगा अब एक्स अपॉन फोर, एक्स के नीचे इधर फोर आ जाएगा, और बड़े वाले ट्रायंगल के लिए क्या करूं मैं, एक्स अपॉन फोर, एक सेकेंड, ये एक्स और ये पूरा फोर है ना, नहीं मेरे को पूरा नहीं लेना, डीसी लेना है मेरे को। हम्म सही है। हाँ, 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 हाँ। क्या लूँ, triangle H D D H, D H की लेंथ है एट और उसके नीचे सी एच, तो सी एच तो फोर हो गया ना, सी एच फोर हो गया, इक्वल टू एक्स अपॉन में जी सी, जी सी कितना होगा, ten minus Y, total ten था ना, टोटल टेन था देखो, और यहाँ से यहाँ तक वाई, तो ये कितना बचेगा, टेन माइनस वाई, ठीक है, अब ये ठीक है, ठीक है, तो ये टू टाइम्स आ जाएगा, तो कितना हो गया ये twenty minus two Y X, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं वाई का वैल्यू देखना चाहूँ तो कितना आ जाएगा, y का value ten minus x by two, ठीक है? Y का वैल्यू कितना हो गया? Ten minus x by two. अब मेरे को इसका एरिया क्या करना है? मैक्सिमम करना है। तो एरिया ऑफ़ rectangle कितना है मेरे पास? एरिया ऑफ़ rectangle मेरे पास एक्स इंटू वाई, तो y का वैल्यू कितना हो गया? Ten minus x by two, यानी कि ten x minus x square by two. तो इसका डिफ्रेंशिएट कर दो आप, d a by d x ten minus x, ठीक है। अब देखो x हमारे पास कहाँ से कहाँ तक है, जो मेरे पास x है ना, मैंने ये लेंथ ये वाली x मान रखी है। अब आप इसको बड़ा बड़ा करके मैक्सिमम से मैक्सिमम आठ बना सकते हो, उससे बड़ा नहीं बन सकता। तो अगर आप x की मैक्सिमम वैल्यू एट भी लोगे ना तो भी ये ग्रेटर देन ज़ीरो ही आ रहा है, ठीक है। तो ये ग्रेटर देन ज़ीरो आ रहा है, यानी कि ये जो हमारा फ़ंक्शन है वो इंक्रीजिंग फ़ंक्शन है, ठीक है। ये कैसा फ़ंक्शन है? इंक्रीजिंग फ़ंक्शन। तो इसके अंदर x की मैक्सिमम वैल्यू एट लेने पर एरिया मैक्सिमम आएगा, तो ले लो इधर मैक्सिमम, तो एट इंटू में ten minus eight by two four, eight into six कितना आ गया? फोर्टी एट सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आ गया ये मेरे पास? फोर्टी एट सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ट्वेंटी सेवन का बी।